दोस्तों, आज हम बात करेंगे खिलाड़ी एक्टर akshay kumar की। आपको बताएंगे कि अक्षय की अपकमिंग फिल्म हाउसफुल 5 में कौन-कौन से सितारे नजर आएंगे। साथ ही बताएंगे कि सेल्फी को लेकर क्या बड़ा अपडेट आया है। ये भी देखेंगे कि akshay kumar ने एक्टर vidyut jammwal के साथ मिलकर ऐसा क्या कर दिया जिसकी तस्वीरें सोशल मीडिया पर आग की तरह वायरल हो रही हैं। और ये भी बताएंगे कि मेकर्स ने bade miya chote miya को लेकर क्या नया अपडेट साझा किया है। तो सबसे पहले बात करेंगे हाउसफुल 5 की। बॉलीवुड के खिलाड़ी कहे जाने वाले एक्टर akshay kumar के लिए साल 2022 कुछ खास नहीं रहा। हालांकि हर साल की तरह इस साल भी उनकी 4 से 5 फिल्में रिलीज हुई हैं, लेकिन उनकी सभी फिल्में बॉक्स ऑफिस पर कुछ खास कमाल नहीं कर पाई। बैक टू बैक फिल्मों के फ्लॉप होने के बावजूद अक्षय के पास काम की कमी नहीं है, वो लगातार काम कर रहे हैं। राम सेतु और रक्षाबंधन रिलीज होने के बाद अक्षय की शेड्यूल डायरी में अभी थोड़ी जगह बनी ही थी कि फिर से उस डायरी में और फिल्मों के नाम जुड़ गए हैं, जिसमें सबसे ज्यादा चर्चा हाउसफुल 5 को लेकर हो रही है। Hindi comedy drama film series Housefull अपनी पांचवी किस्त हाउसफुल 5 की सून के साथ वापस आने के लिए तैयार है। बॉलीवुड के मशहूर फिल्म मेकर साजिद नाडियावाल जल्द ही हाउसफुल 5 को लेकर काम शुरू करने वाले हैं। फिल्म की स्क्रिप्ट, स्टार कास्ट, लोकेशन सब कुछ तैयार है, बस इंतजार है तो akshay kumar के फ्री होने का। जैसे ही akshay kumar अपने चल रहे प्रोजेक्ट से फ्री होंगे, वैसे ही हाउसफुल 5 फ्लोर पर शूटिंग के लिए चली जाएगी। हाउसफुल बॉलीवुड की सबसे दुर्लभ फ्रेंचाइजी है जिसका हिट और ब्लॉकबस्टर होना 100% कंफर्म है। और अब इस फ्रेंचाइजी का पांचवा पार्ट जबरदस्त होने के लिए तैयार है। इस बात की गारंटी खुद साजिद नाडियावाल लेने के लिए रेडी हो चुके हैं। इस फ्रेंचाइजी की पहली किस्त 2010 में जारी की गई थी और उसके बाद साल 2012 में दूसरा पार्ट रिलीज किया गया था। साल 2016 में तीसरा पार्ट आया था और 2019 में इसका चौथा पार्ट रिलीज हुआ था। और अब मेकर्स ने तैयारी कर ली है इसके फिफ्थ पार्ट की। इस फिल्म के लिए साजिद नाडियावाल एक ऐसा प्लॉट बनाने की कोशिश कर रहे हैं जो हाउसफुल 5 के सभी एक्टर्स को एक साथ होने पर सही ठहरा सके। इस फिल्म के एक्टर्स की आपसी जुगलबंदी बिल्कुल कमाल की हो, जिसे देखने के बाद फैंस के ठहाके रुक ना सके। फिल्म देखने के बाद लोगों का पेट हंस हंस कर दुख जाए। फिल्म के मेकर्स 5 जोड़ों को मिलाने की प्लानिंग बना रहे हैं ताकि मस्ती और कंफ्यूजन को 5 गुना बढ़ा दिया जाए। साजिद ने फिल्म के लिए तगड़ी स्टार कास्ट फाइनल कर ली है। फिलहाल फिल्म की कहानी और स्क्रीन प्ले को फाइनल रूप देना भी बाकी है। इस फिल्म के लिए मेकर्स ने हाउसफुल 5 में चौथे पार्ट की स्टार कास्ट को ही फाइनल किया है, यानी कि akshay kumar, दीपिका पादुकोण, अभिषेक बच्चन, जॉन अब्राहम, जैकलिन फर्नांडिस और पूरी कास्ट एक बार फिर से हाउसफुल 5 में धमाका मचाएगी। मेकर्स के करीबी सूत्र ने बताया है कि सीरीज के पांचवें पार्ट में सारे कैरेक्टर्स एक साथ नजर आएंगे, इसीलिए शानदार स्टार कास्ट होगी। साजिद अपनी टीम के साथ हाउसफुल सीरीज के फिफ्थ पार्ट की स्क्रिप्ट पर काम कर रहे हैं। हाउसफुल 5 को आईमैक्स फॉर्मेट में शूट किया जाएगा। बाहुबली और पद्मावत को भी इसी फॉर्मेट में शूट किया गया था।
साजिद और अक्षय अपना कॉमेडी एवेंजर्स यूनिवर्स बना रहे हैं। बता दें कि दीपिका पादुकोण और लारा दत्ता ने सीरीज के पहले पार्ट में एक्टिंग की थी। वहीं akshay kumar और रितेश देशमुख फिल्म के सभी पार्ट में नजर आए हैं। फैंस को इस सीरीज के पांचवें पार्ट का बेसब्री से इंतजार है। हाउसफुल 4 ने बॉक्स ऑफिस पर डिजिटल प्लेटफॉर्म पर शानदार प्रदर्शन किया था। ये सबसे ज्यादा देखी जाने वाली कॉमेडी फिल्मों में से एक है। मेकर्स एक बार फिर से इस बड़ी स्टारकास्ट के साथ एक नया बेंचमार्क सेट करने के लिए बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। अब बात करते हैं फिल्म सेल्फी की। अक्षय की फिल्म सेल्फी का फर्स्ट लुक शेयर कर दिया गया है और साथ ही फिल्म की रिलीज डेट का भी खुलासा हो चुका है। रक्षाबंधन और राम सेतु की रिलीजिंग के बाद अब अक्षय ने अपनी अगली फिल्म सेल्फी की शूटिंग शुरू कर दी है और अब मेकर्स ने इस फिल्म से अक्षय का नया लुक भी रिवील कर दिया है, जिसे अक्षय ने भी अपने इंस्टा हैंडल पर शेयर किया है और साथ ही फिल्म की रिलीज डेट भी अनाउंस की है। बताते चलें कि अक्षय के साथ ही इस फिल्म में इमरान हाशमी भी मेन रोल में नजर आएंगे। akshay kumar ने अपने ऑफिशियल इंस्टाग्राम अकाउंट पर अपनी फिल्म सेल्फी का लुक शेयर किया है और रिलीज डेट से भी पर्दा उठाते हुए एक्टर ने कैप्शन में लिखा, मेरा आज का मंत्रा है गर्मी, नमी और फॉक्स फर, सब चलेगा, बस काम कर काम कर। सेल्फी के लिए नए गाने की शूटिंग कर रहा हूं, आपसे 24 फरवरी को सिनेमा घरों में मिलता हूं। सामने आए लुक की बात करें तो ट्रैक पैंट के साथ शर्टलेस अक्षय ने ऊपर से कलरफुल फर वाली जैकेट पहनी हुई है और वो कार के ऊपर बैठे हुए दिखाई दे रहे हैं। एक्टर का स्टाइलिश अंदाज देखते बन रहा है। आपको बता दें कि akshay kumar और इमरान हाशमी की फिल्म सेल्फी साउथ की फिल्म ड्राइविंग लाइसेंस का हिंदी रीमेक है। फिल्म में akshay kumar और इमरान हाशमी के अलावा नुसरत भरूचा और डायना पेंटी भी नजर आएंगी। ये फिल्म 24 फरवरी को थिएटर्स में रिलीज होने के लिए तैयार है। फिल्म में अक्षय के लुक को देखने के बाद फैंस की बेताबी बढ़ने लगी है। सेल्फी फिल्म में अक्षय एक सुपरस्टार बने हैं और इमरान हाशमी एक ऐसे पुलिस वाले के किरदार में हैं जो फिल्म में सुपरस्टार का बहुत बड़ा फैन होता है। अब बात करते हैं सोशल मीडिया पर वायरल हुए akshay kumar और vidyut jammwal की तस्वीरों की। दोस्तों, सोशल मीडिया पर इस वक्त कुछ फोटोज जमकर वायरल हो रही हैं। फोटोज में अक्षय और vidyut jammwal एक साथ नजर आ रहे हैं, जिसे देखने के बाद फैंस ये कयास लगाने लगे हैं कि ये दोनों एक्टर्स जल्द ही किसी फिल्म में एक साथ नजर आएंगे। लेकिन आपको क्लियर कर देते हैं कि अभी फिलहाल कुछ भी ऐसा नहीं होने वाला। अब भविष्य में ऐसा हो जाए तो कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन अभी ऐसा कुछ भी कंफर्म नहीं हुआ है। 10 दिसंबर को अक्षय ने अपने साथ विद्युत के कुछ फोटोज शेयर कर उन्हें बर्थडे विशेष दी हैं। 10 दिसंबर को vidyut jammwal का जन्मदिन आता है। हालांकि इससे पहले akshay kumar और टाइगर श्रॉफ स्टारर फिल्म bade miya chote miya को लेकर ये खबर चल रही थी कि अक्षय की इस फिल्म में vidyut jammwal एंट्री मार सकते हैं, लेकिन अब ये साफ हो गया है कि फिल्म bade miya chote miya में vidyut jammwal नहीं बल्कि पृथ्वीराज सुकुमारन की एंट्री होगी और मेकर्स ने इस खबर को कंफर्म भी कर दिया है। इस फिल्म के मेकर्स की तरफ से एक पोस्टर शेयर किया गया है जिसमें यह खबर कंफर्म है कि फिल्म bade miya chote miya टाइगर और अक्षय के साथ पृथ्वीराज सुकुमारन भी नजर आएंगे। दोस्तों, akshay kumar और टाइगर श्रॉफ अपनी अपकमिंग फिल्म bade miya chote miya को लेकर काफी लंबे समय से सुर्खियों में हैं।
नाम सुनकर आपको भी अमिताभ बच्चन और गोविंदा की फिल्म बड़े मियाँ छोटे मियाँ याद आई होगी, लेकिन यहाँ बताते चलें कि डायरेक्टर ने पहले ही ये कंफर्म कर दिया है कि फिल्म का नाम भले ही एक जैसा है, लेकिन ये फिल्म ना ही उस फिल्म का सीक्वल है, ना ही प्रीक्वल है और ना ही पार्ट टू। फिलहाल बता दें कि अब इस फिल्म में एक और नए सितारे की एंट्री हो चुकी है, जो फिल्म में अक्षय और टाइगर को कड़ी टक्कर देता हुआ दिखाई देगा। बता दें कि फिल्म बड़े मियाँ छोटे मियाँ में actor, director, producer Prithviraj Sukumaran ने एंट्री ले ली है। वो फिल्म में खलनायक की भूमिका निभाते हुए नजर आएंगे। यानी बड़े मियाँ छोटे मियाँ में हीरोज टाइगर और अक्षय होंगे और विलन पृथ्वीराज सुकुमारन। इन दोनों के बीच जबरदस्त टक्कर देखने को मिलने वाली है। फिल्म बड़े मियाँ छोटे मियाँ को अली अब्बास जफर द्वारा निर्देशित किया जा रहा है, जो इससे पहले टाइगर जिंदा है जैसी फिल्में बना चुके हैं। ये एक एक्शन थ्रिलर फिल्म होगी जिसे हिंदी समेत तेलुगु, तमिल, कन्नड़ और मलयालम यानी कि पांच भाषाओं में रिलीज किया जाएगा। फिल्म की रिलीज डेट तो जारी नहीं की गई है, लेकिन रिपोर्ट्स में ये लिखा गया है कि डायरेक्टर ये फिल्म साल 2023 में क्रिसमस के मौके पर रिलीज करने की प्लानिंग कर रहे हैं। यानी इस फिल्म के लिए दर्शकों को अभी लंबा इंतजार करना होगा। इस फिल्म का एक पोस्टर भी शेयर किया गया है, जिसमें रिलीज डेट का तो नहीं लेकिन रिलीज मंथ का खुलासा किया गया है। दोस्तों, akshay kumar बॉलीवुड के एक ऐसे एक्टर हैं जिनकी साल में चार से पांच फिल्में रिलीज होती हैं और दुर्भाग्यवश साल 2022 में रिलीज हुई akshay kumar की ज्यादातर फिल्में फ्लॉप साबित हुई हैं। ऐसे में जब उनकी पहली मराठी फिल्म का टीजर रिलीज हुआ तो फैंस ने इसका भी जमकर बॉयकॉट करना शुरू कर दिया था। ये साल बॉलीवुड खिलाड़ी akshay kumar को बुरी तरह फंसा कर जा रहा है। ये पूरा साल अक्षय के लिए काफी ज्यादा खराब साल साबित हुआ। पहले उनकी फिल्म सम्राट पृथ्वीराज को बॉयकॉट किया गया, फिर उनकी फिल्म राम सेतु और रक्षाबंधन भी कुछ खास कमाल नहीं कर पाई। यहाँ तक कि hera pheri 3 से भी अक्षय बाहर हो गए। और जब अक्षय की पहली मराठी फिल्म वेदात मराठे veer daudle saat में अक्षय के लुक और एक्सप्रेशन को लेकर जब बवाल शुरू हुआ तो इस बवाल ने अक्षय को काफी ज्यादा बुरी तरह फंसा दिया था। दोस्तों, ये तो हम सब जानते हैं कि akshay kumar महेश मांजरेकर की फिल्म से मराठी फिल्मों में डेब्यू करने जा रहे हैं। इस फिल्म का नाम है वेदात मराठे veer daudle saat. फिल्म की शूटिंग शुरू कर दी गई है, जिसकी जानकारी खुद akshay kumar ने अपने इंस्टाग्राम पर शेयर की थी। अक्षय ने अपनी पहली मराठी फिल्म वेदात मराठे veer daudle saat की शूटिंग जैसे ही शुरू की थी, वैसे ही उन्होंने तुरंत उसका एक वीडियो अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर शेयर कर दिया था अपने फैंस के लिए, और साथ में लंबा चौड़ा कैप्शन भी लिखा था। उन्होंने छत्रपति शिवाजी महाराज की तस्वीर के सामने हाथ जोड़कर अपनी एक तस्वीर भी लगाई थी। एक्टर ने एक और पोस्ट भी शेयर किया था जिसमें उन्होंने सेट पर छत्रपति शिवाजी महाराज के रूप में अपना पूरा गेटअप अपने फैंस को दिखाया था। इंस्टाग्राम रील्स पर पोस्ट की गई इस क्लिप में अक्षय को कैमरे की तरफ चलते हुए देखा जा सकता था, जबकि जय शिवाजी जय भवानी के नारे बैकग्राउंड में बज रहे थे। उन्होंने इस पोस्ट को कैप्शन दिया था, जय भवानी जय शिवाजी। अक्षय का ये लुक फैंस को जरा भी पसंद नहीं आया था और फैंस ने अक्षय के पोस्ट के नीचे कमेंट सेक्शन में ही अक्षय को उल जुलूल बोलना शुरू कर दिया था।
अक्षय के वीर शिवाजी वाले गेटअप को देखने के बाद भड़के हुए सोशल मीडिया यूजर्स का कहना था कि akshay kumar ऐतिहासिक किरदारों को पर्दे पर उतारने के लिए बिल्कुल भी नहीं बने हैं। गेटअप देखने के बाद फैंस ने उन्हें एक बार फिर से सम्राट पृथ्वीराज चौहान की भारी असफलता याद दिला दी थी। दोस्तों, आपको याद होगा कि उनकी इसी साल रिलीज हुई फिल्म सम्राट पृथ्वीराज फ्लॉप हो गई थी। इंडियन हिस्ट्री पर बेस्ड इस फिल्म को तो कई जगह पर टैक्स फ्री भी कर दिया गया था, लेकिन टैक्स फ्री होने के बावजूद भी 200 करोड़ रुपयों में बनने वाली ये फिल्म रिलीज के पहले 5 दिनों में 50 करोड़ की कमाई भी नहीं कर पाई थी। कई थिएटर्स में तो शो कैंसिल तक करने पड़े थे क्योंकि थिएटर्स खाली थे। उस वक्त भी सोशल मीडिया पर इस बात को लेकर akshay kumar की खिंचाई की गई थी कि वो ऐतिहासिक रोल के लिए बिल्कुल भी नहीं बने, और जब उन्होंने अपनी पहली मराठी फिल्म का गेटअप शेयर किया तब भी उनकी खिंचाई शुरू कर दी गई थी। लेकिन अक्षय भी खिलाड़ी हैं और उनके खाते में हर साल 4 से 5 फिल्में पड़ी ही रहती हैं। अब अपनी अपकमिंग फिल्मों में अक्षय क्या कुछ नया करेंगे ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। दोस्तों, वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं, जिससे हमारी सभी वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें।